ओम स्री गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच जून सौंबार के रासी फलके बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदायक सूचना आपको प्राप्थ होगी दोस्तो और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दिया उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफि लाबदायक साबित होंगे दोस्तो साथि साथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना है दन के निवेस संबंदित कारों पर आज आप विशेश रूप से ध्यान दें लाबदायक समय आज आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सदियो प्योग करें दोस्तो कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कारों के परती आज आज आपका रुजहान रहेगा किसी भी कार्रे को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से छानवीन करें इससे आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तू संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तों किसी मित्र के मुसीबत के समय में आज आप उसका सहयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्दान्तों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का अशिरवाद और इसमें आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आपका रुज़ान रहेगा जरुतमंदों की साहिता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज आप अपने स्वयभाव पर नियंतर रखें क्योंकि कभी कभी वेवार में चड़ चड़ापन आपको अपने लक्ष से भटका सकता है और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तो आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुस्सा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर ले दोस्तो बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दर्सन देने की आपको आवश्चकता है मकान वे गाड़ी से संबंदित काग जादों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें उनके खोने या रख कर बूलने की आज संभावना बन रही है दोस्तो अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगर सकता है किसी नजदी की रिष्टेदार से आपकी जिद की वज़े से संबंद खराब होने की भी आसंका है दोस्तो अपने श्वबाव में लचीला पन रखें तता रिष्टों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखने की आवश्चकता है दोस्तो संतान के किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी परंतु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहें कि भावुकता में आकर कोई भी निर्ने ना लें वैवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो विरोधी आपके लिए आज कुछ मुस्किलें पैदा कर सकते हैं परंतु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें आपको विजय हासिल होगी दोस्तो साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुश्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मांसिक तनाओ बढ़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जबकि लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो वहवायत जीवन को खुस में बनाने में ही आपकी भूमी का अधिक महत्पपूर रहेगी प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभावना बन रही है अपने वहवार को आप सयमि रखें दोस्तो अपने प्रते कारे में जीवन साती की सला लेना आपके केई कारें को पूरा करने में मदद करेगा प्रेम संबंदों में भी परिवारे के शुकरती प्राप्त होगी दोस्तो वेस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल में उचित समय नहीं दे पा रहे हैं परंतु जीवन साती आपकी परिशानियों को समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे दोस्तो घर के किसी भी मुद्दे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं और माहूल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम भी बना होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाएक जीवन काफी खुसनुमा बना रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो कारेच छित्र में कोई भी काम करने से पहले किसी अनुबब व्यक्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सला आपके वैवसाई के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी दोस्तो इसकी बहुत अधिक आवश्यक्ता हैं इस बात का आप जरूर ध्यान रखें नौकरी पेशा व्यक्ति को कोई उपलब्दी मिलने के योग आज बन रहे हैं जिससे उनको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो वैवसाईक उदेश्यकों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव हैं अगर किसी नए कारे की सुरूरात की हैं तो अब उसके उचिते पेढ़नाम आपको मि लाइक पेढ़नाम प्राप्त होंगे परन्तु मारकेटिंग वे भार के कारों को आज इस्तगित रखें किसी नजदी की मित्र की सला पर गंभीरता से विचार करें तोकि यह सला आपके लिए काफी फायदेवन्द साबित हो सकती हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स् चरिया वेवस्थित रखें और आयरुवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रूजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश दोस्तो आज आप इश्णान आदिश निर्वत्र होने के बाद बेलव पत्र के 21 पत्ते तोड़ें जै दोस्तो आपको धियान इस बात को यह रखना है कि वे जो आप 21 पत्ते तोड़ें वे बिल्कुल साबुत हों अखंडित नहीं होने चाहिए कटे फटे कहीं से ना हों ज साफ जल से या फिर गंगा जल से धोएं इसके बाद आप उन 21 पत्तों पर चंदन से ओम लिखकर भगवान भुलेनात को अर्पित करें और साथ साथ भगवान भुलेनात के मंत्र ओम नामा शिवाय मंत्र का जाप करते रहें और अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल लही हैं समस्त परिशानियों का अंत्र करेंगे और आपकी समस्त मनों कामने भगवान भुलेनात के आशिरवास्य अवस्य ही पून होंगी या दोस्तों आप इस उपाय को वस्चे करें आपको वस्चे ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों बगवान बोलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो सचे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बोले ना तवस्चे लिखें और वीडियो को लैक करना ना भूलें धन्यवाद